आज के वीडियो में हम बात करेंगे do's and don'ts for epilepsy, convulsion या फिर हम उसको सीजर्स, fits बोलते हैं, हिंदी में apasmara भी बोलते हैं। डज एंड डोंट्स अर्थात क्या चीज़ें हमें इन सब में करनी चाहिए या फिर नहीं करनी चाहिए, या pathya या apathya भी बोल सकते हैं। इससे पहले जिसने हमारी जो प्रीवियस वीडियो थी जिसमें मैंने epilepsy के क्या कारण होते हैं, epilepsy के क्या लक्षण होते हैं, वो वीडियो नहीं देखी है, आप हमारे यूट्यूब चैनल पर जाके उसे भी चेक कर सकते हैं। अब हम बात करते हैं डज, जो चीज़ें हमको epilepsy में करनी चाहिए। वो सबसे पहले आहार की बात करते हैं। उसमें मुदगा अर्थात जो हरी सब्जियां होती हैं या फिर हरी दालें होती हैं, हमको उन सब चीज़ों का सेवन करना चाहिए। दूध का सेवन करना चाहिए। स्वीट जो मीठी चीज़ें रहती हैं उनका भी हम इसमें सेवन कर सकते हैं। और हम इसमें अनार यानी पोमोग्रेनेट भी खा सकते हैं, नारियल पानी पी सकते हैं, अंगूर खा सकते हैं, आमलकी अर्थात आंवला खा सकते हैं, घी खा सकते हैं। अब हम इसमें बात करेंगे, हमको इसमें मेडिटेशन करना चाहिए। मेडिटेशन का अर्थात है ध्यान करना चाहिए। ध्यान क्यों करना चाहिए? क्योंकि जो epilepsy के पेशेंट होते हैं हमेशा बहुत घबराते हैं, टेंशन में रहते हैं। तो ऐसे मेडिटेशन अगर हम ध्यान करते हैं तो इससे क्या होता है, हमारा सर और मन हल्का होता है। तो जिससे क्या होता है, epilepsy के एपिसोड जो है वो कम हो जाते हैं, उनका रीअकरेंस कम हो जाता है। और नेक्स्ट पॉइंट है, हमें अच्छी निद्रा करनी चाहिए, मतलब अच्छे से सोना चाहिए। क्या होता है, epilepsy patient जो हैं हमेशा इसी धुन में रहते हैं कि हमको कब नेक्स्ट एपिसोड होगा, या फिर अपने को जो हुआ है उसी चीज़ के बारे में सोच के सोच के उनको बराबर नींद भी नहीं आती है। तो इसलिए हमको अच्छे से नींद करना है। अच्छे से नींद करेंगे तो भी एपिसोड जो हैं epilepsy के वो कम हो जाते हैं। जो नेक्स्ट पॉइंट है, जो हमारी औषधियाँ हैं, चाहे हम मॉडर्न मेडिसिन एलोपैथी की मेडिसिन खा रहे हों, आयुर्वेदिक की मेडिसिन ले रहे हों, होम्योपैथी की मेडिसिन ले रहे हों, या फिर कोई भी पैथी की अगर हम मेडिसिन खा रहे हैं तो उसको कंटिन्यू कीजिए। अपने डॉक्टर से हमेशा संपर्क में रहिए, वो जैसा बोलते हैं वैसा ही कीजिए। अब हम अगले बात करते हैं डोंट्स, अर्थात जो चीज़ें हमें इसमें नहीं करनी चाहिए। तो इसमें सबसे पहला पॉइंट है, पॉइंट है वो है दुख ज़्यादा नहीं हमको लेना चाहिए। तो क्या होता है, epilepsy की वजह से क्या होता है, पेशेंट दुखी रहता है हमेशा कि यार ये मेरे को क्या हो गया, मेरे को ये समस्या क्यों हो रही है, कहीं भी शुरू हो जाता है ये समस्या बोल के बहुत दुखी रहते हैं। तो इतना दुखी नहीं होना है, आप जितना उस चीज़ के बारे में ज़्यादा सोचेंगे उतना ही उसका जो है अकरेंस जो है बढ़ जाता है।
नेक्स्ट है एंगर, अर्थात हमें ज़्यादा गुस्सा नहीं करना चाहिए, हमको ज़्यादा घबराना नहीं चाहिए और हमें ज़्यादा एक्सरसाइज वर्कआउट्स नहीं करनी चाहिए, क्योंकि उससे जो है epilepsy के जो एपिसोड्स हैं उनकी आने की जो क्षमता है वो बढ़ जाती है। अब हम नेक्स्ट वो बात करेंगे, इसमें हमको जो है फ़िश, मछली नहीं खाना खाना चाहिए, गरम गरम खाने का सेवन नहीं करना चाहिए, खट्टी चीज़ों का सेवन नहीं करना चाहिए, एकदम भर पेट खाना नहीं खाना खाना चाहिए और अल्कोहल, मदिरा या फिर दारू बोल लीजिए, उसका सेवन नहीं करना चाहिए, क्योंकि उससे जो है अटैक की मात्रा जो है बहुत ज़्यादा बढ़ जाती है, क्योंकि अल्कोहल जो होता है ऑलरेडी सी एन एस डिप्रेसेंट होता है, तो उससे जो है प्रमाण जो है epilepsy एपिसोड्स का वो और बढ़ जाता है। इसमें हमें ड्राइविंग को अवॉइड करना चाहिए, क्योंकि एपिसोड जो है epilepsy के कभी भी हो सकते हैं। तो अगर आप गाड़ी चला रहे होंगे वो आपके लिए भी हानिकारक हो जाएगा, जो आगे हैं या फिर रोड पे जो व्यक्तियां हैं उनके लिए भी दुर्घटना हो सकती है। आपको हमेशा अकेले ट्रैवल नहीं करना है, इसका भी वही कारण है, अकेले ट्रैवल करेंगे तो कभी भी एपिसोड्स हो सकता है, तो आपको संभालने वाला कोई नहीं रहेगा। आप जब भी बाथरूम या फिर वॉशरूम जाएं तो अंदर की चटकनी वगैरह नहीं लगाइए, क्योंकि अगर कभी भी एपिसोड्स आके अगर आप गिर सकते हैं तो बाहर वाले व्यक्ति को पता नहीं चलेगा कि आप वहाँ पे दुर्घटना से पीड़ित हो चुके हैं, तो आपकी सहायता के लिए कोई टाइम पे नहीं आ पाएगा। अगली जो चीज़ें हैं, आपको जो स्विमिंग पूल रहता है उसमें नहीं जाना है और आग के करीब नहीं जाना है। तो इसके भी रीज़न्स वही हैं, अगर आप जाते हैं, अगर आपको अटैक आ जाता है तो आप वहाँ पे अपने आप की मदद नहीं कर सकते हैं, आपके जो कंट्रोल्स हैं वो आपके में नहीं रहते हैं, तो आप क्या है झटपटाने लगते हैं, तो उस कंडीशन में बहुत बड़ी दुर्घटना होने के चांसेस बढ़ जाते हैं। तो इसीलिए इसको भी apathya में रखा गया है। आशा करता हूँ ये वीडियो आपको पसंद आया होगा। पसंद आया है तो लाइक का बटन दबाइए और इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए। अगर आप आगे भी इसी तरह के मेडिकल वीडियोस देखना चाहते हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। मिलेंगे अगले वीडियो में एक नए विषय के साथ। टिल then take care, धन्यवाद।